तो आज की मूवी काफ़ी इंटरेस्टिंग थ्रिलर होने वाली है। कहानी की शुरुआत तो काफ़ी नॉर्मल तरीके से होती है, लेकिन जैसे ही क्लाइमैक्स आता है आपके मुंह से निकल जाएगा ये मैंने क्या देख लिया और ये हुआ क्या। आज की मूवी का नाम है Devil, जो 2024 में रिलीज हुई थी। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। मूवी के स्टार्टिंग में हम हेमा नाम की एक औरत को देखते हैं जो कि गाड़ी से कहीं जा रही थी। तभी रास्ते में हेमा किसी बारे में सोचने लगती है, जिस वजह से उसका ध्यान रोड पर से हट जाता है। इतने में एक आदमी बाइक से टर्न मार रहा था, तब तक हेमा की गाड़ी उस आदमी को जाकर टक्कर मार देती है, जिस वजह से उस आदमी को काफ़ी चोट आ जाती है और साथ ही साथ उसका हाथ भी टूट गया था। फिर हेमा गाड़ी से उतर के उस आदमी के पास जाती है और उस आदमी से माफ़ी मांगने लगती है, लेकिन हम देखते हैं कि हेमा अभी भी कुछ ख्यालों में ही खोई हुई थी। अब सीन चेंज होता है और हम हेमा को देखते हैं जो एक्सीडेंट वाले आदमी से मिलने के लिए हॉस्पिटल आई थी। असल में उस आदमी का नाम रोशन है। वहाँ हेमा रोशन के कमरे में जाती है और देखती है कि उसका हाथ पे प्लास्टर लगा हुआ था। ये देखकर हेमा काफ़ी दुखी हो जाती है और रोशन को इसके लिए सॉरी कहती है। वहाँ रोशन हेमा से कहता है कि आपको रास्ते पर ध्यान से गाड़ी चलाना चाहिए। हेमा अंदर से तो काफ़ी दुखी थी और रोशन से वापस माफ़ी मांगती है। तब रोशन हेमा से कहता है कि आप पहले ही बहुत सॉरी कह चुकी हैं और वैसे भी इतना ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। डॉक्टर ने कहा है अच्छे से सेहत का ध्यान रखने और हाथ जल्दी ही ठीक हो जाएगा। फिर हेमा रोशन को कहती है कि मैं आपको घर छोड़ देती हूँ और हेमा रोशन को उसके घर आराम से उसे पहुँचा देती है। अगले दिन हेमा रोशन को वापस से हॉस्पिटल आती है क्योंकि रोशन के हाथ में लगने के वजह से उसे आने जाने में प्रॉब्लम हो रही थी। डॉक्टर से मिलने के बाद रोशन हेमा के साथ एक मॉल में जाता है और वहाँ बहुत सारे वो मैगी खरीदता है, जिस पर हेमा उसे पूछती है कि तुमने इतना सारा मैगी क्यों खरीदा। रोशन कहता है कि मुझे बाद में मैगी ही बनाना पड़ता है। फिर हेमा रोशन को उसके घर छोड़ देती है, लेकिन गलती से रोशन का फ़ोन हेमा के कार में ही छूट गया था। इसलिए अगले दिन हेमा रोशन के घर उसको फ़ोन देने जाती है, लेकिन वहाँ रोशन शर्ट नहीं पहना था। फिर रोशन हेमा को कहता है कि मैंने अभी मैगी बनाई है, तुम भी खा लो। पर जब रोशन हेमा का खाना खाता है तो वो रोशन को बहुत पसंद आता है और रोशन हेमा से कहता है कि काश तुम रोज ऐसा खाना मेरे लिए बना सकती। जिसके बाद रोशन अपना शर्ट पहनने लगता है, लेकिन हाथ पे प्लास्टर के वजह से रोशन शर्ट नहीं पहन पा रहा था। हेमा उसको शर्ट पहनने में मदद करती है। फिर हेमा अपने घर वापस आ जाती है। अब हेमा अपने घर में बुक पढ़ रही थी। इतने में उसे रोशन का कॉल आता है और रोशन हेमा से कहता है कि क्या तुम मुझे कहीं बाहर घुमाने ले चलोगी। इस पर हेमा अब गुस्सा हो जाती है और रोशन से कहती है मैं तुम्हारी सर्वेंट नहीं हूँ, तुम्हें जहाँ जाना है खुद जाओ। और इतना कहकर वो फ़ोन कट कर देती है। रोशन को देखते हैं जो अपने घर में सोया था। तभी उसे हेमा का कॉल आता है और हेमा रोशन के साथ बाहर जाने के लिए मान जाती है। दोनों एक रेस्टोरेंट में जाते हैं। वहाँ हेमा खाना ऑर्डर करती है और तब रोशन उसे कहता है कि तुम्हारा फूड चॉइस काफ़ी अच्छा है।
रोशन हेमा से कहता है कि तुम्हारे हाथ के बनाए हुए खाने के सामने ये रेस्टोरेंट का खाना भी फेल है। दोनों आपस में बात कर ही रहे होते हैं कि इतने में हेमा रोशन से पूछती है कि तुम्हारी मॉम कहाँ है। इस पर रोशन बताता है कि मेरा ट्रैवलिंग करना मेरी मॉम को पसंद नहीं था, इसलिए अब वो अलग रहती है। ये सुनकर हेमा भी अंदर से थोड़ी दुखी हो जाती है। फिर दोनों कार में बैठकर घर आ रहे होते हैं कि तभी कार का टायर पंक्चर हो जाता है। फिर रोशन हेमा से स्टेफनी माँगता है और टायर ठीक करने लगता है। तभी हम देखते हैं कि हेमा भी रोशन की मदद करने लगती है और इस बीच दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं। फिर हेमा भी रोशन के साथ उसके घर आ जाती है और वहाँ रोशन हेमा के लिए चाय बनाता है और हेमा से कहता है कि तुम फ्री हो तो मेरे साथ चेस खेल सकती हो, जिस पर हेमा मान जाती है और दोनों चेस खेल रहे होते हैं कि तभी लाइट चली जाती है और हम देखते हैं कि रोशन हेमा को किस करने की कोशिश करता है। वह हेमा गुस्सा हो जाती है और उसे थप्पड़ मार देती है। पर जब हेमा अपने घर में होती है, तब इस चीज़ का उसे एहसास होता है कि उसने रोशन को थप्पड़ मार के सही नहीं किया। इसलिए हेमा अगले दिन खुद रोशन के पास जाकर उसे सॉरी कहती है और उसे हॉस्पिटल ले जाती है। हॉस्पिटल में हेमा खुद रोशन के हाथ से पट्टी हटाती है और रोशन भी हेमा को माफ़ कर देता है। फिर हेमा रोशन के बाइक को भी ठीक करा देती है जो उस दिन एक्सीडेंट में टूट गया था। इसके बाद हेमा और रोशन एक साथ बाइक पे घूमने लगते हैं और काफ़ी टाइम साथ में बिताने लगते हैं, जिस वजह से दोनों की दोस्ती गहरी हो गई थी। फिर हेमा को देखते हैं जो काफ़ी रात में अपने घर आती है, लेकिन घर में हेमा का पति भी बैठा होता है। तब हमें पास्ट का सीन दिखाया जाता है जब एक साल पहले हेमा और एलेक्स की शादी होती है। सभी लोग घर वाले शादी से बहुत खुश होते हैं। फिर हम हेमा की फ़र्स्ट नाइट देखते हैं जहाँ एलेक्स पहली रात हेमा से कहता है कि मुझे एक मीटिंग में जाना है और ऐसा कह के एलेक्स कमरे से चला जाता है। एलेक्स असल में हेमा को बेवकूफ़ बना रहा था और एलेक्स मीटिंग के बहाने अपनी गर्लफ्रेंड सोफिया से मिलने जाता है। एलेक्स सोफिया के साथ काफ़ी पहले से ही रिलेशन में था और जब अगले दिन एलेक्स घर आता है तब एलेक्स की बहन एलेक्स से कहती है कि तुम कल कहाँ चले गए थे। वो बेचारी पूरी रात तुम्हारा इंतज़ार कर रही थी। इसके बाद एलेक्स की बहन उसे कहती है कि तुम हेमा को बाहर डिनर पे लेके जाओ। तब एलेक्स ना चाहते हुए भी हेमा को डिनर पे लेके जाता है और वहाँ हेमा अपने मन का फ़ूड मंगाती है, जिसे खाते ही एलेक्स को उसका टेस्ट बहुत ही खराब लगता है और वो खाने को मुँह से फेंक देता है। ये देखकर हेमा को बहुत बुरा लगता है। फिर एलेक्स और हेमा वापस घर आने लगते हैं और घर पहुँचने के बाद एलेक्स जल्दी से सो जाता है, जिससे हेमा को लगता है कि एलेक्स उससे प्यार ही नहीं करता। फिर अगले दिन एलेक्स और सोफिया एक साथ जिम कर रहे होते हैं। तभी एलेक्स को घर से कॉल आता है और घर वाले एलेक्स को जल्दी से घर आने के लिए कहते हैं। इसलिए एलेक्स जिम ट्रेनर को सोफिया का ख्याल रखने को कहता है और घर के लिए निकल जाता है। लेकिन वहाँ जिम ट्रेनर सोफिया के साथ फ्लर्ट करने लगता है। दूसरी तरफ़ जब एलेक्स घर आ रहा होता है कि इतने में दो आदमी एक औरत का चेन खींचकर भाग जाते हैं, जिस वजह से एलेक्स उनका पीछा करता है, पर तभी उन दोनों आदमी का बाइक अटक जाता है और एक आदमी एलेक्स की तरफ़ चाकू दिखाता है, पर काफ़ी कोशिश के बाद भी उनका बाइक स्टार्ट नहीं होता।
इसलिए वो दोनों चेन छोड़कर वहाँ से भाग जाते हैं। तब एलेक्स देखता है कि रोड के साइड में एक गरीब आदमी बाइबल पढ़ रहा था, इसलिए एलेक्स उसे कुछ रुपए दे देता है, जिस पर वो गरीब आदमी एलेक्स को एक क्रॉस देता है। जब एलेक्स की फैमिली कहीं बाहर जा रही होती है तो एलेक्स उन्हें छोड़ने के लिए जाता है और रात के समय हेमा एलेक्स के लिए खाना बना के रखती है, लेकिन एलेक्स तो पहले से ही सोफिया के साथ डिनर कर चुका था, जिस वजह से एलेक्स हेमा के काफी कहने पर भी खाना नहीं खाता। एलेक्स का ऐसा बिहेवियर हेमा को समझ नहीं आ रहा था, इसलिए अगली सुबह हेमा अपनी मॉम को सारी बात बताती है, जिस पर उसकी माँ उसे एक अच्छी सी रेसिपी बताती है और कहती है तुम ये बनाकर एलेक्स को खिला देना, वो खुश हो जाएगा। जिसके बाद हेमा वो डिश बनाकर एलेक्स के ऑफिस जाती है, लेकिन वहाँ एलेक्स अपनी गर्लफ्रेंड सोफिया के साथ एंजॉय कर रहा था और तभी हेमा भी वहाँ पहुँच जाती है और ये सब कुछ देखने के बाद हेमा बहुत ही दुखी हो जाती है। फिर हेमा गुस्से में गाड़ी से घर आने लगती है और तभी वो रोशन को टक्कर मार देती है। ये वही सीन है जो आपने स्टार्टिंग में देखा था। आगे हम देखते हैं कि एलेक्स सोफिया को मिलने उसके घर जाता है, लेकिन सोफिया का पहले से ही जिम ट्रेनर के साथ अफेयर चल रहा था, जिस वजह से एलेक्स जब सोफिया के कमरे में जाता है वहाँ उसे वही जिम ट्रेनर दिखता है। उसे देख एलेक्स सोफिया पे बहुत ज्यादा गुस्सा होने लगता है क्योंकि सोफिया ने एलेक्स को धोखा दिया था। एलेक्स के साथ भी वैसा ही हुआ जो हेमा के साथ वो कर रहा था, लेकिन एलेक्स चाह के भी सोफिया को कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए एलेक्स अपने घर वापस आ जाता है। अब कहानी प्रेजेंट वाले ट्रैक में आ जाती है जहां हम एलेक्स और हेमा को एक साथ देखते हैं और एलेक्स हेमा से माफी मांगता है और कहता है कि मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया, लेकिन तुम मुझे एक मौका दो, मैं अब से ऐसा कुछ नहीं करूंगा, मैं तुम्हें खोना नहीं चाहता। इतना कह के एलेक्स हेमा के पैरों में गिर जाता है और रोने लगता है, जिससे हेमा एलेक्स की बात मान लेती है और उसे माफ कर देती है। फिर दोनों ही एक दूसरे के बहुत करीब आ जाते हैं और दोनों में काफी प्यार बढ़ जाता है। अगले दिन हेमा रोशन से मिलने उसके पास जाती है और रोशन से कहती है कि अभी तक जो कुछ भी हमारे बीच हुआ है उसे गलत मत समझना, असल में मेरी शादी हो चुकी है और मैं अपने पति के साथ बहुत खुश हूँ। हेमा उसे कहती है कि मैं सिर्फ तुम्हारी माँ की कमी पूरी कर रही थी, मेरे मन में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स नहीं है। तब रोशन हेमा से कहता है कि ठीक है, तो तुम अब जाकर अपने पति का ख्याल रखो। रोशन को ये सारी बात एक सदमे जैसा लगता है क्योंकि उसे तो लग रहा था कि हेमा की शादी हुई नहीं, वो उससे प्यार करने लगी है। फिर हम देखते हैं कि हेमा और एलेक्स एक साथ बहुत खुशी से रहने लगते हैं। तभी एक रात काफी जोरों से बारिश हो रही थी और हेमा और एलेक्स घर में सो रहे थे। तभी हेमा को रोशन का कॉल आता है और रोशन हेमा को गेट के पास आने को कहता है। हेमा कुछ समझ नहीं पा रही थी कि रोशन इतनी रात उसे क्यों बुला रहा था, जिसके बाद हेमा गेट खोलती है तो रोशन हेमा से कहता है कि मैं हमेशा के लिए ये शहर छोड़कर जा रहा हूँ, इसलिए मैं तुम्हें आखिरी बार देखना चाहता था। हेमा को डर रहता है कि एलेक्स रोशन को ना देख ले। तभी एलेक्स वहाँ आ जाता है। तब तक रोशन घर में कहीं छुप गया था। तब एलेक्स हेमा से कहता है कि तुम इतनी रात यहाँ क्या कर रही हो। फिर एलेक्स हेमा को वापस कमरे में चलने को कहता है, लेकिन जाते जाते एलेक्स घर का गेट बंद कर देता है, जिस वजह से रोशन घर के अंदर ही कैद हो जाता है। रोशन को कैसे भी वापस जाना था, इसलिए रोशन वापस से हेमा के पास जाकर कहता है कि तुम कैसे भी घर का गेट खोल दो। फिर हेमा धीरे से गेट खोलती है और रोशन को जाने को कहती है, पर रोशन हेमा को आखिरी बार गले लगाता है और इतने में वहाँ एलेक्स आ जाता है और ये सब कुछ देखकर वो गुस्सा हो जाता है। उसे लग रहा था कि अब हेमा उसे धोखा दे रही है, इसलिए वो चाकू से हेमा पे और रोशन पे हमला करने लगता है और एलेक्स रोशन को मारने की कोशिश करता है, पर रोशन खुद को बचाने के लिए एलेक्स को मार डालता है। पर ऐसा रोशन ने खुद को बचाने के लिए किया था। अब हेमा एलेक्स की लाश देखकर काफी रोने लगती है और इसका जिम्मेदार खुद को मानती है। हेमा को ऐसा रोता देख रोशन उसे कहता है कि तुम चिंता मत करो, जब पुलिस सरेंडर करने आएगी मैं खुद को सरेंडर कर दूंगा, या अगर तुम चाहो तो मेरे साथ एक नई जिंदगी की शुरुआत कर सकती हो। फिर रोशन हेमा से कहता है कि मैं एलेक्स की लाश को एक कुएं में फेंक दूंगा। जिसके बाद रोशन एलेक्स की बॉडी को एक बड़े से पॉलिथीन बैग में बांध देता है और हेमा से कहता है कि तुम यहीं रुको, मैं कुछ समय में आता हूँ। वहाँ बैठे बैठे हेमा को नींद आ जाती है और हेमा सपने में देखती है कि एलेक्स के माता पिता को पता चल गया था कि उनका बेटा मर गया और वो हेमा को मारने पीटने लगते हैं। यहाँ तक हेमा सपने में देखती है कि एलेक्स की बॉडी अपने आप हवा में उड़ रही थी। ऐसा डरावना सपना देखने के बाद हेमा की नींद एकदम से खुल जाती है। तभी हेमा सोचती है कि अब तक रोशन वापस क्यों नहीं आया, इसलिए हेमा रोशन को ढूंढते हुए उसके घर जाती है, पर वहाँ रोशन नहीं होता। बस उसकी एक चिट्ठी होती है जिसमें लिखा होता है कि मैं अब ये सब नहीं संभाल पाऊंगा, इसलिए मैं यहाँ से दूर जा रहा हूँ। ये सब सुनने के बाद हेमा अंदर से टूट जाती है और रोड पे अकेले चलने लगती है। हेमा की हालत बहुत खराब हो गई थी और इसी वजह से वो एकदम से बेहोश हो जाती है। जब हेमा की आंख खुलती है तो वो खुद को एक साधु के पास पाती है। ये असल में वही गरीब आदमी है जिसने एलेक्स को क्रॉस दिया था। वहाँ हेमा उनसे कहती है कि आप सब वापस से ठीक कर दीजिए। उस साधु को हेमा के बारे में सब कुछ पता था कि उसके साथ क्या क्या हुआ। वो साधु हेमा से कहता है कि मैं तुम्हें एक मौका दे सकता हूँ। वो हेमा को उसके अतीत में वापस भेज देता है जब एलेक्स और रोशन एक दूसरे से लड़ रहे थे। तभी हेमा उनके बीच आ जाती है और लड़ाई को रोक देती है। हेमा रोशन से कहती है यहाँ से तुम हमेशा के लिए चले जाओ, और साथ ही साथ हेमा एलेक्स से भी माफी मांगती है और दोनों फिर से एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.